उज्जर पुलिस ने बड़ी कारवाई की एक कुविंटल 46 किलो गांजा बरामत किया है इस मामले में 6 आरोपी गिरफ्तार किये गए है पुलिस कप्तान ने पत्रकार वारता में इसका खुलासा किया है पुलिस कंट्रोल रूम में मीडियो को बताया कि बड़ी मात्रा में गांजा बरामत कर दो कार और एक मोटर साइकल भी तसकरों से बरामत की गई है मामले में 6 आरोपी को गिरफ्तार किया गया है तथा उनकी निशान देही पर पूरे नेटवर्क की तह तक जाने के लिए पिलिस पूछ ताज कर रही है उज्जेन से विलियन शर्मा की रिपोर्ट अगभग इस पूरे नेटवर्क का पतावा गया तो कले एक कुछ उसनी मुष्वित के माध्यम से सुचना नहीं कि मागाव धाना छेत्र में रहने वाला जो एक इसका ब्यापारी है यह अपना कुछ सामान जो खाच्रों में रहाती ब्यापारी है उसके साथ मिलकत ले जा हैं और इसको देहाद चेत में ही इसको डिस्टीविट करने की इनकी उच्छा है इस सूचना पर हमारे पास जो नंबर वागाडी का नंबर आया को उस गाडी को जब नेटरसेप्ट किया तो उसके दौरा हमें 31 कि जो गाजा उसके इसके एक पास से मिला और जो घाच्रों क जो हमारा अरूपी है उससे जब पूछताच की गई तो उससे हमारे पूरे त्यदार चेत में जो डेट बनकर उसको की कुछ बहुत को जानकारिया प्राप्तू थी उसके आधार पर हमने दो अन्य जगह प्रेट की जहां से हमें एक जगह 20 किलो और इक जगह क्लेपन किलो साथी साथ जो फुटकर जो व्यापारी है उनके संदर में कुछ जानकारिया प्राप्त हुई है जिस पर हमारी करवा ही कुई तो नागता चेत्र में एक बेजी का और मिला इस तरह से टोटल एप कुंटल 46 किलो 100 ग्राम गाजा अभी अम लोग उने चाप्त किया है और इस पुटकर जो व्यापारी है उनके संदर में महात्पूर्ण पुछना इत्राप्त हुई है साथी साथ हमारे इंवेस्टिगेशन में जो ये गाजा आता कहां से सप्लाई कहां से ये इंवेस्टिगेशन का विश्या रहेगा जिस पर हमारी प्राप्त है तो लगबत टोटल जो अभी तक हमारे जो गिरबतारियां हुई है और इन 6 गिरबतारियों में लगबा हमें 59,40,000 रुप्रे का गाजा अभी हमें चप्त किया है तुहु दो फोर्विलर एक क्रेटा गाड़ी और एक मार्टी ओमी और एक मोटर साइकेल हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब तरें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी ना भूले